आज आपको मैं एक्सरसाइज 8.5 जो है, उसके क्वेश्चन नंबर वन के कल हमने सिक्स पार्ट किए थे, आज हम सेवन, एट, नाइन और टेन पार्ट्स को कंप्लीट करेंगे फार्मूला के अकॉर्डिंग। ये देखिए फार्मूला मैंने आपके सामने राइट कर दिया है। यहाँ पे लिखेंगे थ्री बी स्क्वेयर प्लस, ये देखें माइनस वन माइनस सेवन और साथ हमारे पास क्या है three b plus minus one और फिर साथ है माइनस सेवन। तो स्टूडेंट्स ये देखिए मैंने आपको पहले भी ये बात बताई थी कि ब्रैकेट के ऊपर जो एक्सपोनेंट होता है वो दोनों अमाउंट के कोफिशिएंट के ऊपर भी लगाते हैं, वेरिएबल के ऊपर भी लगाते हैं। तो ये देखिए थ्री थ्री ज़ा nine b square minus seven और वन एट, एट को हम मल्टीप्लाई कर देंगे थ्री बी के साथ प्लस सेवन वन ज़ार सेवन, तो ये आ जाएगा nine b square minus twenty four b plus seven. इसी तरह से क्वेश्चन नंबर एट हम करते हैं। तो ये देखें उसमें हमारे पास है फोर एक्स का होल स्क्वायर है प्लस ए की अमाउंट है हमारे पास फाइव, बी की अमाउंट है हमारे पास थ्री और एक्स की अमाउंट है हमारे पास four x plus five, A की अमाउंट है फाइव, बी की अमाउंट है थ्री। यहाँ पे ये प्लस होंगी और यहाँ पे ये आपस में मल्टीप्लाई। तो ये देखिए फोर फोर ज़ार sixteen x square plus five और थ्री एट, एट के को मल्टीप्लाई कर देंगे फोर एक्स के साथ प्लस फाइव थ्री ज़ार फिफ्टीन। तो यहाँ पे आएगा sixteen x square plus thirty two x plus fifteen. अब ये देखें five y minus two five y plus six है, तो ये देखें फाइव वाई का whole square plus minus two plus six है और साथ में हमारे पास है फाइव वाई प्लस यहाँ पे माइनस टू और साथ में है सिक्स, तो फाइव फाइव ज़ार twenty five y square plus six में से टू को माइनस करेंगे तो साइन हमारे पास ग्रेटर अमाउंट का प्लस है तो ये प्लस ही आएगा और अमाउंट सब्ट्रैक्ट हो जाएगी five y minus six two ज़ार ट्वेल्व। ये देखिए students twenty five y square plus five four ज़ार हमारे पास क्या आता है ट्वेंटी वाई माइनस ट्वेल्व। उसके बाद ये देखिए यहाँ पे है eight a whole square plus seven minus three into eight a है प्लस सेवन साथ में ब्रैकेट में है माइनस थ्री। तो ये देखें एट एट ज़ार sixty four a square plus seven में से थ्री को माइनस करेंगे फोर साथ में एट ए है और ये आपस में मल्टीप्लाई हो जाएंगे सेवन थ्री ज़ार ट्वेंटी वन। तो sixty four a square plus thirty two a minus twenty one. ये हमने आज एक्सरसाइज एट पॉइंट फाइव का question number one by using first फार्मूले से हमने ये आज कंप्लीट कर लिया। इंशाल्लाह कल हम इसका क्वेश्चन नंबर टू स्टार्ट करेंगे।